HumanReproduction पढ़ रहे थे। आज का हमारा टॉपिक रहेगा एक्सटर्नल जेनाइटेलिया, ठीक है। टॉपिक का हमारा नाम है एक्सटर्नल जेनाइटेलिया। एक्सटर्नल जेनाइटेलिया बच्चा एक्सटर्नल जेनाइटेलिया को ही vulva भी बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, आपको पता है कि इस एक्सटर्नल जेनाइटेलिया के अंदर चार चीजें आती हैं। कौन कौन सी चीजें आती हैं? एक तो मॉन्स प्यूबिस आता है, दूसरा क्लिटोरिस आता है, तीसरा वेस्टिब्यूल आता है और चौथा लेबिया। लेबिया में भी दो होते हैं, एक लेबिया माइनोरा होता है और एक लेबिया मेजोरा होता है। तो पहले चारों का नाम लिख लेते हैं हम लोग। मॉन्स प्यूबिस, ठीक, दूसरे नंबर बच्चा वेस्टिब्यूल, ठीक, उसके बाद बच्चा वेस्टिब्यूल के बाद क्लिटोरिस और लास्ट बच्चा लेबिया। और इस लेबिया में बच्चा लेबिया माइनोरा एक होता है और एक मेजोरा होता है, ठीक है। अब बच्चा अगर इन चारों चीजों के बारे में हमने पढ़ लिया तो हमारा एक्सटर्नल जेनाइटेलिया या vulva कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। आइए सबसे पहले बच्चा हम क्या करेंगे, हम एक एक का स्ट्रक्चर बनाते चलेंगे और उसके बारे में स्टडी करते रहेंगे, ठीक है। बच्चा ये एक कैविटी है, इस कैविटी को बोला जाता है, इस कैविटी को बोला जाता है वेस्टिब्यूल, ठीक है। अब हम इधर से पहले नंबर पर अपना हेडिंग डाल देते हैं वेस्टिब्यूल। बच्चा इस वेस्टिब्यूल में होता क्या है, ये वेस्टिब्यूल एक कैविटी है, इस कैविटी के अंदर दो ओपनिंग देखने को मिलेगा, ठीक है। इस वेस्टिब्यूल के अंदर हमें दो ओपनिंग देखने को मिलेगा, जो ऊपर वाला बच्चा ओपनिंग होता है और एक नीचे की तरफ ओपनिंग होगा। ऊपर वाले ओपनिंग को बच्चा बोलते हैं यूरेथ्रल ओपनिंग, यूरेथ्रल ओपनिंग। और बच्चा ये जो नीचे वाला ओपनिंग होता है इसे बोलते हैं वेजाइनल ओपनिंग, ठीक है। इसीलिए बच्चा कहा जाता है कि फीमेल के केस में जो यूरेथ्रल ओपनिंग होता है और जो वेजाइनल ओपनिंग होता है ये दोनों सेपरेटेड होते हैं। हालांकि ये जो दोनों ओपनिंग हमें कहाँ दिखने को मिलेंगे, तो इस वेस्टिब्यूल के अंदर दिखने को मिलेंगे, ठीक है। तो हम एक पॉइंट लिख सकते हैं वेस्टिब्यूल में, क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं वेस्टिब्यूल के अंदर in female comma both urethral opening and vaginal opening are separated. बिल्कुल सही बात है बच्चा, क्यों? क्योंकि हम देख रहे हैं कि इस वेस्टिब्यूल के अंदर दो ओपनिंग है, जो ऊपर वाला है वो यूरेथ्रल ओपनिंग है और नीचे वाले को हम वेजाइनल ओपनिंग करें। तो वही पॉइंट लिखा है कि in female both urethral opening and vaginal opening are separated, दोनों बिल्कुल अलग अलग होते हैं, जबकि मेल में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद बच्चा अगला point, both urethral opening and vaginal opening are open into a bowel shape cavity called vestibule, ठीक है। तो बच्चा अगला पॉइंट ये कह रहा है कि चाहे यूरेथ्रल ओपनिंग हो या वेजाइनल ओपनिंग हो, ये दोनों ओपनिंग ओपन होते हैं एक बाउल शेप कैविटी के अंदर। उस बाउल शेप कैविटी को बोला जाता है वेस्टिब्यूल। हमें स्ट्रक्चर में भी वही दिखने को मिल रहा है कि इस वेस्टिब्यूल के अंदर दो ओपनिंग है, एक यूरेथ्रल ओपनिंग है और एक वेजाइनल ओपनिंग है। यानी यहाँ से बच्चा हम बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं, हम बोल सकते हैं कि जो वेस्टिब्यूल होता है, वेस्टिब्यूल हैज टू ओपनिंग। इस वेस्टिब्यूल के अंदर दो ओपनिंग मिलता है, ठीक है। कौन कौन से दो ओपनिंग मिलते हैं भाई? अच्छा, एक हमें दिखने को मिल रहा है यूरेथ्रल ओपनिंग, यूरेथ्रल ओपनिंग, और एक हमें दिखने को मिल रहा है वेजाइनल ओपनिंग, वेजाइनल ओपनिंग, ठीक है। अच्छा बच्चा, इसमें क्वेश्चन आता है कि यूरेथ्रल ओपनिंग हमें ऊपर की तरफ दिखने को मिलता है और वेजाइनल ओपनिंग नीचे की तरफ। स्ट्रक्चर में भी यही दिख रहा है कि यूरेथ्रल ओपनिंग ऊपर की तरफ है और वेजाइनल ओपनिंग नीचे की तरफ है। यानी इसमें हम लिख सकते हैं कि ये अपर साइड मिलेगा, ठीक है, ये एंटीरियर सरफेस पे मिलेगा, ठीक है, और ये वाला आपको लोअर साइड, दूसरा चीज पोस्टीरियर। ये बच्चा हमारा पे यहाँ पे वेस्टिब्यूल खत्म हो गया। वेस्टिब्यूल क्या होता है? एक बाउल शेप कैविटी होता है। इस वेस्टिब्यूल के अंदर हमें दो ओपनिंग देखने को मिलेगा, एक यूरेथ्रल ओपनिंग देखने को मिलेगा और दूसरा वेजाइनल ओपनिंग देखने को मिलेगा। जो यूरेथ्रल ओपनिंग होता है ये अपर साइड में होता है, जो वेजाइनल ओपनिंग होता है ये लोअर साइड में होता है, ठीक है। इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है वेस्टिब्यूल के बारे में, ठीक। उसके बाद बच्चा होता क्या है कि ये पूरा स्ट्रक्चर वेस्टिब्यूल है। इस वेस्टिब्यूल को कवर करने के लिए लेबिया माइनोरा सबसे पहले प्रेजेंट होता है, ठीक है। हमने बोला कि इस वेस्टिब्यूल को कवर करने के लिए सबसे पहले लेबिया माइनोरा प्रेजेंट होता है, ठीक है। यानी ठीक। अब बच्चा ये वाला जो स्ट्रक्चर मैंने बनाया है इसे बोलते हैं लेबिया माइनोरा, ठीक है। अच्छा, लेबिया माइनोरा क्या होता है हम इधर लिख लेते हैं इसके बारे में भी। अगला हमारा टॉपिक है लेबिया माइनोरा। बच्चा जो लेबिया माइनोरा होता है ये थिन होता है, ठीक है। अच्छा, इस लेबिया माइनोरा के ऊपर भी लेबिया मेजोरा प्रेजेंट होता है, तो ये अंदर की तरफ है तो हम इसे इनर बोल सकते हैं, थिन होता है, इनर होता है। और ये एक्चुअली में होता क्या है, तो ये फोल्ड ऑफ स्किन होता है, ठीक है, फोल्ड ऑफ स्किन होता है, ठीक है। अच्छा, आपको स्ट्रक्चर में दिख रहा है कि ये जो लेबिया माइनोरा है ये किसे कवर कर रहा है, इस वेस्टिब्यूल वाले पार्ट को ही तो कवर कर रहा है। तो हम लिख सकते हैं क्या, कवर करता है या सराउंड करता है किसको, सराउंड वेस्टिब्यूल, ठीक। अब बच्चा इस लेबिया माइनोरा वाले स्ट्रक्चर में ये जो ऊपर सा मैंने ग्रीन कलर का बनाया है, यानी कि जो टिप पोर्शन होता है या anterior part of labia minora होता है, इस टिप वाले पोर्शन को बच्चा बोलते हैं प्रीप्यूस। ये जो मैंने ग्रीन से बनाया है इसे ही बोलेंगे बच्चा प्रीप्यूस। तो प्रीप्यूस में हम क्या लिख सकते हैं बच्चा कि इस लेबिया माइनोरा का जो एंटीरियर पार्ट होता है या जो टिप पार्ट होता है उसी को प्रीप्यूस कहते हैं। तो इसमें हम एक पॉइंट लिख सकते हैं, क्या हम लिख सकते हैं, एंटीरियर या tip part of labia minora called क्या बोलते हैं, प्रीप्यूस, ठीक है। तो आपसे अगर कभी पूछा गया कि प्रीप्यूस क्या होता है तो आप बता सकते हो कि लेबिया माइनोरा का जो एंटीरियर पार्ट होता है या जो टिप पार्ट होता है उसी को प्रीप्यूस बोलते हैं, ठीक है। अब बच्चा इस प्रीप्यूस के नीचे क्या पाया जाता है, इस प्रीप्यूस के जस्ट नीचे पाया जाता है क्लिटोरिस, यानी यहाँ पे इस तरीके से एक फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होता है, इसे बोलते हैं क्लिटोरिस, ठीक है। अब हम लिखते हैं कि क्लिटोरिस क्या होता है, इधर हम लिख लेते हैं क्लिटोरिस क्या होता है, ठीक है बच्चा। तो बच्चा जो क्लिटोरिस होता है हमें दिख रहा है कि इस प्रीप्यूस के नीचे क्लिटोरिस मिल रहा है, ठीक है। तो पहली बात ये छोटा सा चीज है तो यानी स्मॉल होता है, स्मॉल होता है। अगला पॉइंट फिंगर लाइक होता है, फिंगर लाइक होता है। ये किससे बना होता है बच्चा, तो ये बना होता है स्पॉन्जी लॉन्गिट्यूडनल टिश्यू से बना होता है, स्पॉन्जी लॉन्गिट्यूडिनल टिश्यू से बना होता है। यानी इसके अंदर क्या पाया जाता है, इसके अंदर एक्चुअली में दो कॉर्पोरा कैवर्नोसा पाया जाता है, अब ये कॉर्पोरा कैवर्नोसा हम पहले भी पढ़ चुके हैं, जब हमने टीयर्स ऑफ पेनिस देखा था, तो टीयर्स ऑफ पेनिस में हमने देखा था कि पीछे की तरफ दो डॉर्सोलेटरल लॉन्गिट्यूडनल इरेक्टाइल टिश्यू होते हैं जिन्हें हमने कॉर्पोरा कैवर्नोसा बोला था, और एक आगे वेंट्रल की तरफ कॉर्पोरा स्पॉन्जियोसम होता है, और जो यूरेथ्रल ओपनिंग पाया जाता है मेल के अंदर वो कॉर्पोरा स्पॉन्जियोसम के अंदर ही पाया जाता है, ये हम पढ़े थे, ठीक है। इसीलिए बच्चा जो क्लिटोरिस पार्ट होता है ये होमोलॉगस होता है किससे, पेनिस से, ठीक है, क्योंकि पेनिस के अंदर भी हमें दो कॉर्पोरा कैवर्नोसा दिखने को मिलेगा, ठीक है, और यहाँ पे क्लिटोरिस के अंदर भी हमें दो कॉर्पोरा कैवर्नोसा दिखने को मिल रहा है, ठीक है। अच्छा अगला पॉइंट बच्चा, ये जो कॉर-, आ, ये जो क्लिटोरिस है इसे कौन कवर कर रहा है, तो क्या हम लिख सकते हैं clitoris are covered by prepuce, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो वही पॉइंट है, clitoris are covered by prepuce, ठीक है। उसके बाद बच्चा इस क्लिटोरिस का जो काम होता है बच्चा वो सिंपल सा काम होता है, इसका प्लीजर या सेंसेशन वाला काम होता है, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं रोल इन प्लीजर, प्लीजर बोलो या सेंसेशन बोलो बात एक ही है, हम सेंसेशन भी ब्रैकेट में लिख दे रहे हैं। तो क्लिटोरिस वाला जो पार्ट होता है वो प्लीजर या सेंसेशन के लिए होता है, ठीक है। तो बच्चा वेस्टिब्यूल के बाद ये हमारा क्लिटोरिस भी खत्म हुआ है, ठीक है। अब बच्चा इसके भी ऊपर, इस लेबिया माइनोरा के ऊपर लेबिया मेजोरा प्रेजेंट होता है, ठीक है, यानी इसके भी ऊपर अब हमें यहाँ पे, ठीक है, तो ये वाला पार्ट कहलाएगा बच्चा लेबिया माइनोरा के बाद ये वाला पार्ट कहलाएगा लेबिया मेजोरा। अच्छा सबसे बाहर हमें ये लेबिया माइजोरा ही दिखने को मिलता है, तो लेबिया माइजोरा में हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, लेबिया मेजोरा। अच्छा बच्चा ये सबसे बाहर दिखने को मिल रहे हैं, ठीक है, सबसे बाहर दिखने को लिख रहे हैं, दिखने को मिल रहे हैं तो हम लिख सकते हैं ये आउटर होते हैं, ठीक है। अच्छा लेबिया माइनोरा जो था वो थिन था, हमने लिखा भी था कि ये थिन होता था, लेबिया माइनोरा कहा गया थिन होता है, ठीक है, जबकि ये थिक होता है, तो आउटर होता है, थिक होता है। सेम लेबिया माइनोरा की तरह ये भी फोल्ड ऑफ स्किन था, तो ये भी फोल्ड ऑफ स्किन होता है, फोल्ड ऑफ स्किन होता है, ठीक है, ठीक। उसके बाद में बच्चा आप स्ट्रक्चर देखो, ये जो लेबिया मेजोरा है ये किसको कवर कर रहा है, ये एक्चुअली में कवर कर रहा है इस लेबिया माइनोरा को, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं सराउंड कर रहा है किसको, सराउंड लेबिया माइनोरा, ठीक है बच्चा। अच्छा तो ये हमारा लेबिया मेजोरा भी खत्म हो गया, ठीक है। अब इसके बाद हमें क्या देखना है बच्चा, हमने अभी तक क्या देखा, वेस्टिब्यूल वाला पार्ट खत्म हो गया, क्लिटोरिस वाला पार्ट खत्म हो गया और लेबिया माइनोरा मेजोरा दोनों खत्म हो गया। बचा कौन सा, मॉन्स प्यूबिस। मॉन्स प्यूबिस कहाँ पर होता है बच्चा, यहाँ पे एक्चुअली बच्चा ठीक, यहाँ पे बच्चा कुछ हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, हेयर प्रेजेंट्स होते हैं। इस एरिया को, अपर वाला ये जो एरिया होता है बच्चा, इस एरिया को ही बोला जाता है मॉन्स प्यूबिस, यानी ये वाला एरिया पूरा कहलाएगा मॉन्स प्यूबिस। अच्छा, अगर ऊपर मॉन्स प्यूबिस हो गया, ठीक है, इधर कहीं पे सपोज कर लीजिए कि यहाँ पे एनल ओपनिंग है, ठीक है, एनल ओपनिंग है, और यहाँ पे बच्चा ये जो सारे टिश्यू यहाँ पे मिल रहे हैं, इस जगह को जहाँ पे ये सारे टिश्यू मिल रहे हैं, इस जगह को बोलते हैं, कनेक्टिव टिश्यू का सी टी होता है, इसे बोलते हैं बच्चा फोरचेट, ठीक है बच्चा, इसे बोलते हैं फोरचेट। ठीक, अब बच्चा होता क्या है, इस फोरचेट और इस एनल ओपनिंग के बीच का जो जगह होता है उसे बोलते हैं प्रीप्यूटियल। हालांकि आपके लेवल पे नहीं है, नहीं भी याद रहेगा फिर भी चल जाएगा। एक फाइनल स्ट्रक्चर नीचे से भी ड्रा कर देते हैं, ठीक है बच्चा। तो बच्चा ये स्ट्रक्चर हो गया आपके एक्सटर्नल जेनाइटेलिया के स्ट्रक्चर, ठीक है। अच्छा, एक्सटर्नल जेनाइटेलिया या VULVA के अंदर मॉन्स प्यूबिस ऊपर वाला पार्ट हो गया, वेस्टिब्यूल ये वाला पार्ट हो गया, ठीक है, क्लिटोरिस ये वाला पार्ट हो गया, ठीक, उसके बाद लेबिया माइनोरा मेजोरा, ठीक है। तो बच्चा यहाँ पे एक्सटर्नल जेनाइटेलिया या VULVA कंप्लीट हुआ फीमेल का, ओके।